नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सभी का। मैं हूं आपके साथ अंजलि सिंह। निकाय और पंचायत में ओबीसी आरक्षण की स्थिति आज साफ हो जाएगी। जी हां, बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आधार पर आरक्षण का फॉर्मूला तैयार सरकार करेगी। हर निकाय में अलग अलग आरक्षण का फॉर्मूला आ सकता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद नई रणनीति बनाने में कांग्रेस जुटी हुई है। सत्ताईस फीसदी से ज्यादा ओबीसी समाज को टिकट देने की तैयारी में कांग्रेस है। तो हर निकाय में अलग अलग आरक्षण का फॉर्मूला अब आ सकता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद नई रणनीति बनाने में कांग्रेस जुटी हुई है। बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां सत्ताईस फीसदी से ज्यादा ओबीसी समाज को टिकट देने की तैयारी में जहां एक तरफ कांग्रेस है, वहीं दूसरी तरफ बीजेपी भी लगातार तैयारी में जुटी हुई है। पंचायत में ओबीसी आरक्षण की स्थिति आज साफ हो जाएगी। वहीं सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आधार पर फॉर्मूला सरकार तय करेगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि पचास फीसदी तक ही आरक्षण दिया जा सकता है। अब उसी के आधार पर किस हिसाब से यह फॉर्मूला तय किया जाएगा वो हालांकि देखने वाली बात होगी। आज इसकी स्थिति भी साफ हो जाएगी। आज ये साफ हो जाएगा कि किस वर्ग को कितना आरक्षण दिया जाना है। हालांकि सत्ताईस फीसदी से ज्यादा ओबीसी समाज को टिकट देने की तैयारी में एक और कांग्रेस है। तो पंचायत में ओबीसी आरक्षण की स्थिति आज साफ होगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आधार पर फॉर्मूला सरकार तैयार करने वाली है। तो किस हिसाब से लेकिन ये फॉर्मूला तैयार किया जाएगा वो आज पता लग जाएगा। हर निकाय में अलग अलग आरक्षण का फॉर्मूला भी आ सकता है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद नई रणनीति बनाने में कांग्रेस जहां जुटी हुई है, वहीं आपको बताएं कि सत्ताईस फीसदी से ज्यादा ओबीसी समाज को टिकट देने की तैयारी में कांग्रेस है। तो यानी कि ओबीसी को किस तरीके से अपनी ओर करना है वो कांग्रेस को बखूबी पता है और यही वजह है कि कांग्रेस इस बार सत्ताईस फीसदी से ज्यादा टिकट देने वाली है ओबीसी समाज को और इसकी तैयारी में कांग्रेस पूरी तरीके से जुट गई है। हालांकि अब रणनीति इसको लेकर कैसे बनाई जाएगी, क्या रणनीति बनाई जाएगी, वो देखने वाली बात होगी। अमृतांशी जोशी हमारे साथ लाइव जुड़ गई हैं, सीधा उनका रुख करते हैं। अमृतांशी, एक तरफ कांग्रेस सत्ताईस फीसदी से ज्यादा ओबीसी समाज को टिकट देने की तैयारी में है, वहीं दूसरी तरफ बीजेपी क्या फॉर्मूला तय करेगी? तो लगता है आवाज नहीं पहुंच पा रही है अमृतांशी तक, दोबारा संपर्क करने की कोशिश करेंगे। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद नई रणनीति बनाने में एक और कांग्रेस जुटी हुई है, वहीं सत्ताईस फीसदी से ज्यादा ओबीसी समाज को टिकट देने की तैयारी में कांग्रेस है। दूसरी तरफ किस आधार पर फॉर्मूला तैयार होगा, सरकार किस आधार पर फॉर्मूला तैयार करेगी वो देखना होगा। पंचायत में ओबीसी आरक्षण की स्थिति आज साफ हो जाएगी। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के आधार पर फॉर्मूला तैयार करेगी सरकार। अमृतांशी जुड़ गई हैं। अमृतांशी, सरकार फॉर्मूला तैयार करने वाली है कि किस किस आधार पर आरक्षण दिया जाएगा, कितने वर्ग को कितना आरक्षण दिया जाना है, इसके आधार पर क्या फॉर्मूला तैयार हो सकता है?
अंजलि, अगर हम यहाँ पर पंचायत चुनाव, निकाय चुनाव की तस्वीर को समझते हैं तो ये देखना होगा कि किस निकाय में या किस पंचायत में कितने आरक्षण वाले लोग हैं।
हम्म हम्म
देखिए, हम लोग अगर हम जनता के हिसाब की बात करें, स्थिति के हिसाब से बात करें कि वहाँ पर किस वर्ग के कितने लोग हैं, तो हमें लगता है कि सरकार इस तरीके से आरक्षण देने वाली है आगे पंचायत चुनाव और निकाय चुनाव में। कहीं कहीं ऐसा होता है किसी निकाय में जो आरक्षित प्रतिशत है वो साठ से सत्तर वर्ग होता है, लेकिन कुछ निकाय और पंचायत ऐसे होते हैं जहाँ पर आरक्षित जो वर्ग है वो वहाँ पर नहीं होते हैं।
हम्म हम्म हम्म
वहाँ पर सिर्फ हम देखते हैं कि जनरल कास्ट के लोग होते हैं या अलग अलग वर्गों के लोग होते हैं। तो पंचायत चुनाव और निकाय चुनाव में सरकार इसी हिसाब से टिकट तय करेगी, चाहे हम बी जे पी की बात करें या कांग्रेस की बात करें, कि किस निकाय में कितने वोटर ज़्यादा हैं। जिस भी निकाय में जिस वर्ग के लोग ज़्यादा निकलेंगे, सरकार वहाँ पर अलग अलग फॉर्मूले से जो है वो टिकट वितरण करेगी और इसको लेकर कांग्रेस भी यही तैयारी कर रही है। देखिए, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आरक्षण की बात बा, बात तो जारी की गई है कि पचास प्रतिशत तक आरक्षण सभी वर्गों का मिलाकर दिया जाना चाहिए।
हम्म
अभी सरकार और जो दूसरी पार्टियां हैं उन पर हम कह सकते हैं डिपेंड करता है कि किस तरह से वो टिकट वितरण करेंगे। हालांकि सरकार ने सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण की बात कही है, चाहे हम बी जे पी कह लें या कांग्रेस कह लें, लेकिन सरकार भी अब समझदारी से अलग अलग जो निकाय हैं वहाँ के लोगों के लोगों को देखते हुए, लोगों के हिसाब से टिकट वितरण करेगी और इसी को लेकर निकाय चुनाव को लेकर और पंचायत चुनाव को लेकर आज कुछ बड़े फैसले सामने आ सकते हैं।
बिल्कुल हम्म बिल्कुल
इसी को लेकर बड़ी बैठकें भी कांग्रेस में हो रही हैं, बी जे पी में हो रही हैं, तो हम ये देख सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल अमृतांशी, और एक पलड़ा तो बीजेपी का भारी होता हुआ दिखाई दे रही दे ही रहा है, जैसे जब से ही सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला है वो आया है। हालांकि अब किस आधार पर यहाँ पर फॉर्मूला तैयार होगा, किस आधार पर आरक्षण किस वर्ग को कितना दिया जाना है, वो आज देखना होगा। अमृतांशी, आप बने रहिए हमारे साथ। कानून व्यवस्था को लेकर सी एम शिवराज सख्त हैं। अधिकारियों के साथ सी एम शिवराज की अहम बैठक। सी एम ने सिवनी और नीमच जिला प्रशासन को तलब किया है। अलग अलग मुद्दों पर कलेक्टर एस पी से आ, चर्चा की जाएगी। लॉ एंड ऑर्डर पर भी सी एम ने अहम निर्देश दिए हैं। तो इसके अलावा आपको ये भी जानकारी दें कि योजनाओं की जानकारी को लेकर अहम निर्देश दिए गए। अमृतांशी हमारे साथ जुड़ी हुई हैं लगातार। अमृतांशी, अब मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान कानून व्यवस्था को लेकर सख्त हैं, क्या क्या निर्देश यहां पर कलेक्टर को दिए गए हैं, अधिकारियों को दिए गए हैं?
अंजलि, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आज सुबह से ही सी एम शिवराज जो हैं वो एक्शन मोड में हैं और लॉ एंड ऑर्डर को लेकर सुबह ही वो एक बड़ी बैठक कर रहे हैं और बैठक अभी भी लगातार जारी है। हमने फिलहाल देखा है कि सिवनी और नीमच में जो घटना सामने आई है, जहाँ पर आदिवासियों को लेकर कुछ अत्याचार हुए हैं, अलग अलग घटनाएं सामने आई हैं नीमच में, सिवनी में अलग अलग मूर्ति को स्थापित करने को लेकर और भी कई चीज़ें ऐसी घटनाएं सामने आई है मध्य प्रदेश में लगातार। इसको लेकर सी एम शिवराज यहाँ पर एक बड़ी बैठक ले रहे हैं। सुबह साढ़े छः बजे से ये बैठक जो सी एम हाउस में है वो लगातार जारी है और सिवनी और नीमच के जिला प्रशासन को सी एम शिवराज ने सुबह सुबह तलब लिया है किया है और यहाँ पर वो एक बड़ी बैठक ले रहे हैं, जहाँ पर वो जिला प्रशासन से जो जो जिले हैं वहाँ पर जो स्थिति चल रही है, जो अभी स्थिति हुई है, जो कि घटनाएं घटित हुई हैं, उसको लेकर जिला प्रशासन से बातचीत कर रहे हैं और देख रहे हैं कि क्या लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति है, क्योंकि मध्य प्रदेश में जी देखिए लगातार हम देख रहे हैं कि मध्य प्रदेश में कहीं ना कहीं लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति जो है वो थोड़ी हम कह सकते हैं बिगड़ती हुई नज़र आ रही है, जिसको लेकर सीएम शिवराज तो सख्त अब दिखते नजर आ ही रहे हैं, लेकिन गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा ने भी कल एक बड़ी बैठक ली थी गृह विभाग की, इसको लेकर सुरक्षा विभाग की, और आज सीएम शिवराज ने सुबह ही सिवनी प्रशासन और नीमच प्रशासन को तलब किया है और उनसे वो जानकारी ले रहे हैं अधिकारियों से कि क्या ऐसे मामले हैं जो मध्य प्रदेश में लगातार जो है इतनी छोटी छोटी बातों पर दंगे भड़क रहे हैं, इतनी छोटी बातों पर इतने बड़े हम कह सकते हैं हिंसात्मक रूप ले लेती है वो जो घटना होती है। इसी को लेकर सीएम शिवराज एक बड़ी बैठक कर रहे हैं। हालांकि कई और भी मुद्दे हैं जो इसमें चर्चा में है, जैसे कि प्रधानमंत्री आवास योजना को लेकर और पेयजल को लेकर, जैसे कि हमने देखा ही है सीएम शिवराज लगातार सख्त हैं। कल उन्होंने रुक कर लोगों से बातचीत भी करी थी, अपना काफिला रुकवाकर वहां पर पेयजल की समस्या की जो थी वो लोगों को लोगों की जो सुधारा था, लेकिन पेयजल को लेकर तो सीएम शिवराज सख्त है ही, लेकिन लॉ एंड ऑर्डर की एक बड़ी बैठक सीएम शिवराज सुबह से ही ले रहे हैं।
हम्म बिल्कुल। और सीएम शिवराज की सख्ती कितना कानून व्यवस्था को बदल पाएगी वो देखने वाली बात होगी, क्योंकि लगातार बैठकों का जो दौर है वो हम देख रहे हैं।
काफी बड़ी चीजें इससे निकलकर सामने आ सकती है और मध्य प्रदेश में
बीजेपी लगातार बैठक कर रही है, वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री Shivraj Singh Chouhan law and order को लेकर सख्त भी नजर आ रहे हैं। अमृतांशी अमृतांशी आप बने रहिए, अगली खबर पर भी अपडेट आपसे लेते हैं। भोपाल से इस वक्त की बड़ी खबर, जहां निकाय और पंचायत चुनाव की तैयारी में बीजेपी जुट गई है। भू अधिकार योजना के तहत हितग्राहियों को प्रमाण पत्र मिला है। वहीं आपको बताएं, सीएम शिवराज हितग्राहियों को प्रमाण पत्र देंगे। जिला स्तर पर आयोजित होगा कार्यक्रम। सीएम शिवराज वर्चुअली करेंगे प्रमाण पत्र वितरण। गरीब परिवारों को लीज पर प्लॉट भी दिए जाएंगे। अमृतांशी, चूंकि आज कार्यक्रम जिला स्तर पर आयोजित होने वाला है, जानकारी क्या है आपके पास इसको लेकर?
अंजलि, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि भू अधिकार योजना के तहत जो कि मध्य प्रदेश में मुख्यमंत्री भू अधिकार योजना की शुरुआत की गई थी, इसी को लेकर आज एक बड़ा कार्यक्रम सीएम शिवराज करने वाले हैं। हम बात करें तो मंत्रालय से ये कार्यक्रम होगा और वर्चुअली कई जिले के लोग इसमें जुड़ने वाले हैं। खैर ये राज्य स्तरीय कार्यक्रम है, लेकिन हर जिला के लोग हैं, जो पंचायत के लोग हैं, वो इसमें जुड़ने वाले हैं।
हम्म हम्म
खास बात यह है कि जैसे जैसे चुनाव पास आते जा रहे हैं, सीएम शिवराज भी अब लगातार जनता के बीच में जा रहे हैं, वहाँ पर ये जो कार्यक्रम है वो कर रहे हैं। ये जो कार्यक्रम आज भी होने वाला है, इससे जनता को एक बड़ी सुविधा मिलने वाली है, क्योंकि यहाँ पर अगर हम बात करें तो अड़तीस सौ से भी ज़्यादा लाभार्थियों को आज स्थायी पट्टों का वितरण किया जाएगा।
हम्म
खास बात यह है कि जो स्थायी पट्टे हैं ये गरीब घर जो गरीब घर के लोग हैं उनको दिए जाएंगे और ये स्थायी पट्टे दिए जाएंगे जो कि लीज पर दिए जाएंगे। हम अगर हम बात करें लीज पर जो होता है वो कम पैसे में मिलता है।
हम्म
जो लोग घर जिनके पास नहीं होते हैं उनको ये स्थायी पट्टे दिए जाएंगे और उनको उस घर का भूमि स्वामी बनाया जाएगा, यानी कि वो जो घर रहेगा वो उनका खुद का घर रहेगा। साथ ही खास बात यह है कि ये जो जगह तो उनको दी ही जाएगी, लेकिन प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत जो लोग हैं, जो इसके लाभार्थी हैं, वो अपना घर यहाँ पर तैयार कर सकते हैं।
हम्म
तो सी एम शिवराज यहाँ पर एक बड़ी सौगात देने वाले हैं अलग अलग जिले के लोगों को। अड़तीस सौ लाभार्थियों को आज वो हितग्राहियों को ये पत्र वितरण करेंगे, जिसमें स्थायी पट्टे तो उनको दिए ही जाएंगे, लेकिन प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत वो अपना एक खुद का घर बना सकते हैं जो उनके खुद के नाम का घर होगा। क्योंकि गरीब आदमी जो है, सी एम शिवराज लगातार ये कहते हैं, गरीब आदमी का यही कहना है कि उसका एक खुद की ज़मीन हो, एक खुद का घर हो।
बिल्कुल। हम्म
हालांकि प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत बड़े हम कह सकते हैं लाभार्थी और हितग्राही हैं मध्य प्रदेश में, लेकिन यहाँ पर उनको खुद की ज़मीन दी जाने वाली है, उसका मालिक बनाया जा रहा है।
हम्म
तो एक ये बड़ी व्यवस्था सी एम शिवराज के द्वारा जनता के लिए यहाँ पर लागू की जा रही है, जहाँ पर उनको खुद ही उनके घर का जो है मालिक बनाया जाएगा।
बिल्कुल, एक बड़ी सौगात मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की ओर से हितग्राहियों को आज दी जानी है। प्रमाण पत्र भी हितग्राहियों को वितरण किए जाएंगे।
जी।
अमृतांशु, बहुत शुक्रिया आपका। यू पी के बाद एम पी में मस्जिद को लेकर विवाद छिड़ गया है। भोपाल में जामा मस्जिद को लेकर शुरू हुआ विवाद। संस्कृति बचाओ मंच का दावा कि जामा मस्जिद के नीचे शिव मंदिर है। पुरातत्व विभाग से सर्वे कराने की अपील है। संस्कृति बचाओ मंच ने सी एम और गृह मंत्री से मांग की है कि सर्वे कराया जाए।
जिस प्रकार ज्ञानवापी मस्जिद में, ज्ञानवापी मस्जिद नहीं है वो वैसे ही मंदिर है, ज्ञानवापी में भगवान शिव का शिवलिंग मिला है और नंदी वहां पर पहले से विराजमान है। उसी प्रकार भोपाल के चौक में स्थित जामा मस्जिद भी भोपाल की राज्य की आठवीं शासिका कुदेशिया बेगम ने अठारह सौ बत्तीस में इसका निर्माण प्रारंभ कराया और यह जामा मस्जिद अठारह सौ सत्तावन में बनकर पूर्ण हुई। सुल्तान जहां बेगम ने हयाते कुदसी में यह अपना उल्लेख किया है कि इसमें एक प्राचीन शिव मंदिर था, एक मंदिर था, उस मंदिर को तोड़कर इसका निर्माण कराया गया। हम माननीय गृह मंत्री नरोत्तम मिश्रा जी से और माननीय मुख्यमंत्री जी से मांग करते हैं कि पुरातत्व विभाग से इस इस जामा मस्जिद की भी जांच कराई जाए और सर्वे कराकर यहाँ पर भी अगर मंदिर है तो मंदिर को हिंदू समाज को सौंपा जाए।
Madhya Pradesh में पंचायत और निकाय चुनाव अब ओ बी सी आरक्षण के साथ होंगे। सुप्रीम कोर्ट ने शिवराज सरकार के संशोधन याचिका के बाद ये फैसला दिया है। वहीं इधर सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद बी जे पी में जश्न का माहौल दिखा। भोपाल बी जे पी दफ्तर में सी एम शिवराज का स्वागत किया गया। साथ ही कहा कि ये जो दिन है वो ऐतिहासिक है, सत्यमेव जयते। वहीं सी एम ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि ओ बी सी आरक्षण को रुकाकर कांग्रेस ने पाप किया था।
ये कांग्रेस ही थी जिसके कारण चुनाव रुके और ओबीसी वर्ग का आरक्षण रुका। और इसलिए जब इनने कहा था सत्ताईस परसेंट आरक्षण, सिलसिलेवार अगर जाएं तो इधर इनने घोषणा की, उधर स्टे हो गया। और जब स्टे हुआ तो इनका एडवोकेट जनरल तक खड़ा नहीं हुआ। कमलनाथ जवाब देना पड़ेगा, बच नहीं सकता। हम ओबीसी के आरक्षण के साथ चुनाव के मैदान में जाएंगे। और जैसा हमारे अध्यक्ष जी ने कहा भी, ये संकल्प हमारा यही था कि न्याय हम देंगे, सबको न्याय।
हमारी सरकार द्वारा चौदह प्रतिशत से बढ़ाकर सत्ताईस प्रतिशत किए गए ओबीसी आरक्षण का पूरा लाभ ओबीसी वर्गों को अभी भी नहीं मिलेगा, क्योंकि निर्णय में ये उल्लेखित है कि आरक्षण पचास प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। हम ओबीसी वर्ग का भला करने की कोई उम्मीद शिवराज सरकार से नहीं थी।
पचास परसेंट लिमिट के साथ जो रिजर्वेशन ओबीसी को मिलना चाहिए वो रिजर्वेशन को ओके करने का काम माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने किया है। जो ओबीसी को हटा करके चुनाव कराने की बात हो रही थी, आज ऐतिहासिक निर्णय मध्य प्रदेश के अंदर भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व की प्रतिबद्धता, उनका संकल्प माननीय मुख्यमंत्री हमारी सरकार का जो हुआ है, इसके लिए मैं सबको बहुत बधाई देता हूं।
कैसे होगा बताइए, जब एस टी एस सी का फिक्स है, संविधान में फिक्स है, छत्तीस परसेंट उनको मिल रहा है, तो बच्चा कितना है? चौदह। चौदह पचास फीसद से ज़्यादा आरक्षण दे नहीं सकते कि मैंडेट माननीय न्यायालय का है, तो फिर कैसे होगा ये? ये हमको बताए फार्मूला, कौन सा फार्मूला सरकार अपनाएगी जिससे हमको सत्ताईस फीसदी हमको आरक्षण मिल जाएगा?
कटनी से अब खबर, जहां आरक्षण पर ओबीसी महासभा ने मोर्चा खोल दिया। पंचायत चुनाव में चौदह फीसदी आरक्षण का विरोध। ओबीसी कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह लोधी का बड़ा बयान इसी दौरान सामने आया। कहा गया कि ये ओबीसी वर्ग के साथ छलावा है, पहले भी चौदह फीसदी दिया गया था, नया अब कुछ भी नहीं है। सरकार अगर हितैषी है तो संविधान संशोधित कर नौवीं अनुसूची में रखे। इक्कीस मई को ओबीसी महासभा ने एमपी बंद का ऐलान किया।
ओबीसी आरक्षण को लेकर सुप्रीम कोर्ट ने आज बड़ा फैसला दिया है। इसी विषय को चर्चा करने के लिए हमारे साथ ओबीसी महासभा के कार्यकारी प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह लोधी जी है। राकेश जी, जिस प्रकार से सुप्रीम कोर्ट ने आज फैसला दिया है, किस नजर से देखते हैं इसको आप?
आज हम लोग ठगा महसूस, जो पिछड़ा वर्ग है मध्य प्रदेश में बावन परसेंट अपने आप को ठगा महसूस कर रहा है।
माननीय मुख्यमंत्री जी ने कोर्ट के माध्यम से कोर्ट कोर्ट करके दो साल चुनाव तो टाल दिए और कहे कि हम सत्ताईस परसेंट विधानसभा में प्रस्ताव भी लेके आए कि हम संकल्प पत्र ओबीसी को सत्ताईस परसेंट देंगे। लास्ट में डेटा इकट्ठा किए, हम बोले पैंतीस परसेंट देंगे, लेकिन आज यथार्थ ये है कि चौदह परसेंट दे रहे हैं। S C S T Madhya Pradesh में छत्तीस परसेंट मिलता है, पचास के ऊपर न्यायपालिका बोल रही है जा नहीं सकते हो, तो बचता है चौदह। तो यही सत्य है कि चौदह परसेंट मात्र ओबीसी को रिजर्वेशन मिला है, नया कुछ नहीं है, इसमें खुशियां मनाने वाला कुछ नहीं है।
आप लोग क्या चाहते हैं?
हम ये चाहते हैं कि अगर वाकई में सरकार ओबीसी की हितैषी है, ओबीसी वर्ग को देना चाहती है, तो संविधान में संशोधन करके नौवीं अनुसूची में डाल के दे, जिसमें कोई मैटर ही ना होगा, पचास परसेंट की सीमा पार हो जाएगी।
जगह जगह आप लोग बैठक ले रहे हैं, क्या रणनीति चल रही है?
हम जगह जगह निश्चित तौर पर बैठक ले रहे हैं। इक्कीस तारीख का ओबीसी महासभा ने जो बंद किया था उसी के बंद सफल कराने के लिए हम गांव-गांव जिले में हर जगह मीटिंग ले रहे हैं और पूरे मध्य प्रदेश में ओबीसी महासभा के जितने भी क्रांतिकारी साथी हैं घूम रहे हैं और इक्कीस मई को हम मध्य प्रदेश सफल बनाने के प्रयासरत हैं।
ये आप देख सकते हैं कि एक बड़ा बयान सामने आया है, इसमें साफ आरोप लगाया गया है कि जो आदेश जारी किया गया है, जो फैसला लिया गया है, वह एक छलावा है लोगों के साथ। ओबीसी समाज को पहले ही चौदह प्रतिशत मिलता था, उसके ज़्यादा नहीं मिल रहा है, यह पहले जैसा ही है। तो वहीं उन्होंने कहा है कि जगह जगह जो बैठक ली जा रही है वह इक्कीस मई को एक विशाल मध्य प्रदेश बंद का आह्वान किया गया है, जिसको लेकर ये तमाम तरह की रणनीतियाँ की जा रही हैं। वहीं उन्होंने यह भी आरोप लगाए हैं कि अगर करना है तो संविधान में प्रस्ताव लाकर नौवें अंक सूची में दिया जाए, जिससे बात ही नहीं होती और जो ओबीसी वर्ग है वह भी खुश हो जाएगा। Yash Khare, news twenty four, Katni.
मुख्यमंत्री किसान योजना के तहत किसानों को सौगात दी गई। सीएम शिवराज ने सिंगल क्लिक से तिरासी लाख किसानों के खाते में एक हज़ार छह सौ करोड़ की राशि ट्रांसफर की। इस दौरान सीएम ने सख्त तेवर उनके देखने को मिले। सीएम ने कहा कि गरीबों का मकान टूटने नहीं देंगे।
गरीबों के साथ ये मजाक नहीं चलेगा। उनके मकान तोड़वा दिए, वो मकान बना रहे हैं, एक किस्त दे दी और अब दूसरी रोके, तत्काल उनके खाते में पैसा जारी कर दिया जाए और जिसने ये काम किया है उसको वहां से हटा दिया जाए। ये नहीं चलेगा कि अफसर के मन में आया और हर कुछ रोक दे, ये तमाशा थोड़ी है। यहां शिवराज का राज है, भारतीय जनता पार्टी का शासन है।
ग्वालियर अंचल के तीन दिवसीय दौरे पर पहुंचे केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया का कार्यकर्ताओं ने रेलवे स्टेशन पर जोरदार स्वागत किया। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर कांग्रेस की ओर से लगाए गए आरोपों पर पलटवार किया। सिंधिया ने कहा कि बीजेपी ने हमेशा दलित, पिछड़े, आदिवासी वर्ग सभी की लड़ाई लड़ी है। सिंधिया अपने तीन दिवसीय दौरे के दौरान उन्नीस और बीस मई को शिवपुरी, गुना, अशोकनगर के विभिन्न कार्यक्रमों में शामिल भी होने वाले हैं।
कांग्रेस तो जो भी कहे सो कहे, भारतीय जनता पार्टी ने सदैव दलित, पिछड़े, आदिवासी वर्ग सभी की लड़ाई सदैव लड़ी है और उस आरक्षण सुप्रीम कोर्ट का जो ऑर्डर है उसके तहत ही चुनाव लड़े जाएंगे।
खबरों में आगे बढ़ते हैं। बड़वानी में अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद के छात्रों ने पीजी के रिजल्ट में गड़बड़ी को लेकर कॉलेज प्रशासन के खिलाफ हंगामा कर दिया। छात्रों का आरोप यह है कि कॉलेज के रिजल्ट में पेपर देने वाले छात्रों को अनुपस्थित बताया गया है या तो छात्रों की जीरो मार्क्स दिए गए हैं। और उन्होंने आगे लिखा कि छात्रों की मांग यह है कि प्रबंध रिजल्ट में सुधार करवाए। हंगामे के बाद कॉलेज प्रशासन ने एक्शन लेते हुए रिजल्ट में जल्द सुधार का आश्वासन दिया है।
अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद विश्व का सबसे बड़ा छात्र संगठन है, जो कि विद्यार्थियों के लिए हमेशा लड़ता आया है। ऐसा ही कुछ समय पहले एक रिजल्ट जारी हुआ था एम एस सी और बी बी ए का, जिसमें कुछ विद्यार्थियों को कुछ विद्यार्थियों को एटी केटी दी गई, शून्य नंबर दिया गया, जो कि चार विषयों चार सब्जेक्ट में बच्चों को अच्छे नंबर दिया गया। तो बच्चा आज एटी केटी आने के बाद रिवैल्यूएशन का फार्म डालेगा। फार्म डालने के बाद बच्चे को पाँच सौ रुपये खर्च करके इंदौर जाना है, क्योंकि ट्राइबल का बच्चा इतना कर नहीं सकता है। तो उसी विषय में आज प्राचार्य सर को, प्राचार्य महोदय को ज्ञापन दिया गया है कि जो भी रिजल्ट में गलती हुई है जल्द से जल्द सुधार करें।
यहाँ अभी बच्चों के रिजल्ट्स आ रहे हैं। एम एस सी फर्स्ट सेम के बच्चों में कुछ को एब्सेंट दिखाया गया है और कुछ के जीरो मार्क्स आए हैं या कुछ पेपर में बहुत कम मार्क्स आए हैं। उसमें कुछ बच्चे ऐसे भी जिनके बाकी पेपरों में बहुत अच्छी मार्किंग हुई है। तो उन लोगों की समस्या यही है कि ऐसा क्यों हुआ। तो उनके सामने ही मैंने रूबरू अभी मोबाइल ऑन करके स्पीकर पे परीक्षा कंट्रोलर जो डॉक्टर आशीष तिवारी जी हैं डी ए वी वी के, उनसे बात की।
आगर मालवा के सुसनेर नगर में पेयजल योजना के लोकार्पण समारोह का आयोजन किया गया, लेकिन परियोजना की विसंगतियों के चलते निर्दलीय विधायक राणा विक्रम सिंह समेत अन्य बी जे पी नेताओं ने इस कार्यक्रम का बहिष्कार कर दिया। शिकायत के मुताबिक पच्चीस करोड़ से ज्यादा की इस परियोजना के बाद भी लोगों को चार से पांच दिन में पेयजल उपलब्ध हो रहा है, जिससे लोगों में खासा आक्रोश है। वहीं जगह जगह पाइपलाइन की वजह से सड़कें खुदी पड़ी हैं, जिससे लोग परेशान हैं। इन नेताओं ने पी आई you project के मैनेजर संतोष श्रीवास्तव और कंपनी के अधिकारियों को फटकार भी लगाई।
विसंगतियाँ है, जगह जगह इन्होंने गलियां खोद दी है, प्रेशर नहीं आ रहा। जब तक आप विसंगतियाँ दूर नहीं करेंगे तब तक हम इसका लोकार्पण कार्यक्रम नहीं करेंगे और उसको हमने स्थगित कर दिया।
अब लोकार्पण इसलिए नहीं हो पाया कि लोगों को तो पाँच पाँच दिन से पानी नहीं मिल रहा है और डेली पानी देने की बात है। ऐसी स्थिति में अगर मान लीजिए उसका लोकार्पण हो जाएगा तो पैसे लेके बाकी की जो कंपनी है वो तो बाहर हो जाएगी।
कंपनी ने।
पहले कंप्लीट करिए।
हमें कौन सी कंपनी है और कौन उसका अधिकृत व्यक्ति है, इससे कोई मतलब नहीं है। हमें तो इससे मतलब है कि लोगों को पानी मिलना चाहिए।
ग्वालियर में भूमि पूजन को लेकर सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच भूमि पूजन को लेकर तनातनी अब सड़कों पर आ गई है। मलगांव के पहुंचे कांग्रेस विधायक सतीश सिकरवार को उस समय बीजेपी कार्यकर्ताओं के विरोध का सामना करना पड़ा जब वो वहां सोलह लाख की लागत से बनने वाली सड़क का भूमि पूजन करने पहुंचे हैं। कांग्रेस विधायक का आरोप यह है कि बीजेपी कार्यकर्ताओं ने हंगामा किया और जान से मारने की धमकी भी दी। वहीं इस मामले में जब जिले के प्रभारी मंत्री तुलसी सिलावट से जानकारी ली गई तो उनका कहना था कि कांग्रेस विधायक अपने क्षेत्र की जनता को समझा लें, ये बेबुनियाद आरोप है।
निर्माण का भूमि पूजन था, लेकिन कुछ लोग ग्वालियर पूरब में विकास नहीं होने देना चाहते, जो विकास विरोधी हैं। अगर मैं भूमि पूजन करता हूं तो उसमें रोड़ा अटकाने का काम, काम रोकने का काम कर रहे हैं। और आज अपराधी और गुंडे बदमाशों को भेजकर हमारे गनमैन की बंदूक छुड़ाने का प्रयास किया गया, गुंडागर्दी की गई। केवल उनको चाहते हैं किसी प्रकार से विकास नहीं हो, ग्वालियर का विकास अवरुद्ध हो, ग्वालियर के विकास में रोड़ा देना चाहते हैं। लेकिन सतीश सिकरवार के रहते हुए जब तक मेरे शरीर में प्राण रहेंगे, ग्वालियर की जनता की सेवा, क्षेत्र के विकास में कोई कोर कसर नहीं छोड़ूंगा।
वहाँ के स्थानीय लोगों के द्वारा ये आपके संज्ञान में मेरे को आया है। आप निश्चिंत रहें, सरकार उनकी पूरी सुरक्षा करेगी, आप निश्चिंत रहें। और वो क्षेत्र की जनता को वो समझाएं, इसमें भारतीय जनता पार्टी कहाँ से आ गई?
उनका आरोप है भारतीय जनता पार्टी
बेबुनियाद, निराधार, इसका कोई हाथ पैर नहीं है। मैं मैं इसमें कोई विश्वास नहीं करता हूँ।
श्योपुर में हिरनीखेड़ा गांव में कुछ दबंगों ने किसान के ऊपर एसिड फेंक दिया। ये घटना तब घटी जब किसान अपने मवेशियों को तलाशने के लिए खेत की ओर जा रहा था। इसी दौरान खेत मालिक ने मवेशी के बारे में पूछे जाने पर किसान पर एसिड फेंक दिया। गांव वालों ने तीन आरोपियों को पकड़ लिया है। वहीं पुलिस मौके पर पहुंची और घायल किसान को अस्पताल में भर्ती करवाया।
जो पीड़ित है सीताराम मीणा, उसका उसकी भैंस जो है ये आरोपी गणों के खेत में चली गई थी। उस बात को लेकर के आरोपियों और इनके बीच में विवाद हुआ, जिससे आरोपी गणों द्वारा जो है इसके ऊपर एसिड फेंक दिया गया है, जिसमें अभी मामला पंजीबद्ध कर लिया गया है और विवेचना की जा रही है।
ग्वालियर से अब खबर, जहां महिला के साथ गैंगरेप, घर के अंदर ही महिला के साथ गैंगरेप किया गया। तीन साल से महिला के ऊपर जुल्म हो रहा था। बदनामी के डर से महिला जो है वो खामोश रही। वहीं आपको बताएं कि पति, देवर सहित चार लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया गया है। पुलिस फरार आरोपियों की तलाश में जुटी हुई है।
कल कल मामला कायम हुआ है कोतवाली में। मूलतः ये पहले बहोड़ापुर में जीरो पे कायमी होके यहाँ कोतवाली आई है। इसमें मूल अपराध दर्ज हुआ है। इसमें फरियादिया की रिपोर्ट पर उसके पति और जो पति के परिजन हैं उनके खिलाफ चार लोगों के खिलाफ कुल एफ I R हुई है और मामले में अनुसंधान किया जा रहा है। आज उसका एक सौ चौंसठ का कथन होगा माननीय न्यायालय में और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन हो रहा है और शीघ्र ही इन आरोपियों की गिरफ्तारी होगी।
नर्मदापुरम के सतपुड़ा टाइगर रिजर्व पार्क में कुछ दिन पहले भी भालू और उसके दो बच्चों का वीडियो वायरल हुआ था। अब एक बार फिर से बाघ का पानी पीते हुए बाघ पानी पीते हुए वीडियो वायरल हो रहा है। वहीं पर्यटकों ने बाघ के पीने के पानी को लेकर यहां पर वीडियो बना लिया। सतपुड़ा Madhya Pradesh का सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व, इसमें पचास से अधिक टाइगर हैं। तो बाघ के पानी पीने का ये जो वीडियो है वो वायरल हो रहा है। हालांकि पर्यटकों ने ये वीडियो बनाया है जिसको सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया और अब ये वीडियो खूब चर्चाओं में है, खूब वायरल हो रहा है।